नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आज की इस वीडियो में हम संबंध और फलन के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में चर्चा करेंगे। यहाँ हम राज्य बोर्ड में आए हुए कुछ पिछले वर्षों के प्रश्न की भी बात करेंगे। जो प्रश्न अक्सर हमें एग्जाम्स में देखने को मिलते हैं, वो वाले प्रश्न भी हम यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे हमने जो पहला प्रश्न लिया है वो है फलन f r to r, जहाँ पे एफ एक्स बराबर टू एक्स प्लस वन है। प्रत्येक x belongs to r के लिए f इनवर्स वन का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पे आपको एक फलन दिया है जो वास्तविक संख्या से वास्तविक संख्या में परिभाषित है और उसका क्या मान किस प्रकार से होगा, एफ एक्स जो होगा वो टू एक्स प्लस वन के बराबर होगा, ठीक है। और जो x है यहाँ पे वो क्या है, वास्तविक संख्या है। तो इन सब जानकारियों के साथ आपको यहाँ पे f इनवर्स वन का मान चाहिए, राइट। F इनवर्स वन से आप क्या समझते हैं? आप जानते हैं कि यदि आपको f इनवर्स x का मान पता चल जाए तो आप यहाँ पे x की जगह पर वन रख के इसका मान निकाल देंगे। तो हमें क्या करना होगा, सबसे पहले f इनवर्स x का मान निकालना होगा, है ना। और f इनवर्स वन क्या होता है, एफ एक्स का उल्टा। अगर हमारे पास कोई दो समुच्चय हैं और दोनों के दोनों कैसे हैं, यहाँ पे क्या बोला है, f r से r में परिभाषित है, मतलब ये भी वास्तविक संख्या का समुच्चय है और ये भी वास्तविक संख्या का समुच्चय है, और यहाँ पे फलन है f, है ना। तो यहाँ हमें चाहिए f इनवर्स x, मतलब यही तो चाहिए f इनवर्स x। तो f का उल्टा होता है ना f इनवर्स x, वही हमें यहाँ पे करना है। देखिए ये फलन आपको क्या दिया है, एफ एक्स बराबर।
टू एक्स प्लस वन दिया है यहाँ पे। तो एफ़ एक्स का मान जो ये टू एक्स प्लस वन था, इसको हम लिख सकते हैं y बराबर एफ़ एक्स की जगह पर आप y लिखेंगे, y बराबर टू एक्स प्लस वन के बराबर, ठीक है? और यहाँ पे क्या आप क्या देख रहे हैं कि यहाँ पे y का मान x के पदों में है। अगर हम यहाँ पे इस फलन को f बोल रहे हैं तो इसका मतलब ये x है और ये y है। तो y का मान x के पदों में है, हमें यहाँ पे उल्टा करना है, मतलब x का मान y के पदों में चाहिए, ठीक है? तो यहाँ पे आप इसको कैसे लिख सकते हैं, इधर से आप x का मान अगर निकालेंगे तो क्या मिलेगा आपको, ये y होगा, ये प्लस का वन यहाँ माइनस में जाएगा तो ये हो जाएगा y minus one upon two, ये टू यहाँ डिवाइड में चला जाएगा, तो ये आएगा आपके पास x का मान y के पदों में। और ये एक फलन है जिसे आप जी वाई द्वारा दिखा सकते हैं, है ना? और अगर आपके पास जी वाई का मान y minus one upon two है तो ये बताइए क्या आप यहाँ से जी एक्स का मान निकाल सकते हैं? अगर मैं कहूँ कि जी वाई बराबर y minus one upon two है और जी एक्स का मान बताइए तो आप क्या कहेंगे? आप यही तो कहेंगे कि y को सिर्फ़ x से बदल दो तो वो जी एक्स का मान हो जाएगा, है ना? तो यहाँ पे y को x से बदल के हमें क्या मिलेगा, x minus one upon two मिलेगा, है ना? तो ये जो जी एक्स का मान आया यही क्या है, यही है आपका f इनवर्स x। हमें क्या चाहिए था, f इनवर्स x ही तो चाहिए था। अभी ये बताया था ना f इनवर्स वन निकालने के लिए अगर हमें f इनवर्स x पता चल जाए तो हम x की जगह पर वन रखकर f इनवर्स वन का मान दे देंगे, राइट? तो यहाँ हमें f इनवर्स x का मान मिल गया है। अब यहाँ बताइए f इनवर्स वन का मान क्या होगा? तो f इनवर्स वन को आप यहाँ से दिखाएँगे, f इनवर्स x बराबर x minus one upon two, तो f इनवर्स वन बराबर x की जगह पर रख देंगे one minus one upon two, तो कितना हो जाएगा ये जीरो अपॉन टू, और जीरो अपॉन टू क्या होता है, जीरो के बराबर होता है। इसका मतलब f इनवर्स वन का मान क्या आएगा, जीरो आएगा, राइट? और ये बताइए हमें यहाँ पे बोला था कि f इनवर्स वन निकालो, तो ऐसा थोड़ी है कि बस यही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो गया। मतलब इस प्रकार के जो प्रश्न होते हैं ना, ये प्रश्न पत्र में अक्सर देखे जाते हैं। सिर्फ फर्क क्या होता है, यहाँ पे फलन का मान बदल दिया, या यहाँ पे f इनवर्स वन की जगह f इनवर्स x निकालने के लिए बोल दिया गया, या कुछ और मान, मतलब यहाँ पे बस मान बदल देंगे, इसी प्रकार का प्रश्न देंगे, बस यहाँ पे कोई और मान आ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार का कोई भी प्रश्न आए तो आप हल कर लेंगे। F इनवर्स x आप कब निकाल पाएंगे, जब आपको पता होगा कि वो फलन व्युत्क्रमणीय है या नहीं है। इसके साथ आपको एक प्रॉपर्टी और पता होगी कि किसी भी फलन का प्रतिलोम आप तभी निकाल पाएँगे जब वो फलन कैसा होगा, व्युत्क्रमणीय होगा, है ना? तो आपको ये सारी चीजें अगर ध्यान में रहेंगी तो प्रश्न कैसे भी घुमाकर आ जाए आप उनको हल कर सकोगे, है ना? यहाँ हमने अगला प्रश्न लिया है, सिद्ध कीजिए कि फलन एफ आर टू आर फलन किस प्रकार का है। फलन है एफ एक्स बराबर साइन एक्स। यहाँ पे प्रत्येक आर एक वास्तविक संख्या को बिलोंग कर रहा है, इससे परिभाषित है। और फलन किस प्रकार से परिभाषित है, यहाँ पे वास्तविक संख्या से वास्तविक संख्या पर परिभाषित है। तो आपको ये सिद्ध करना है कि ये फलन ना तो एकैकी और ना ही आच्छादक है। अब आप मुझे ये बताइए, एकैकी फलन और आच्छादक फलन होने के लिए क्या कंडीशन होती थी? क्योंकि जब आपको ये पता होगा ना, आपने यहाँ पे ना तो एकैकी और ना ही आच्छादक सिद्ध करना है, है ना? तो उससे पहले आपको क्या पता होना चाहिए कि फलन एकैकी कब होगा और आच्छादक कब होगा। तो क्या होगा उसमें, आप एकैकी सिद्ध करने की कोशिश करोगे, वो एकैकी सिद्ध नहीं होगा, इसका मतलब वो एकैकी नहीं है। फिर आप आच्छादक सिद्ध करने की कोशिश करोगे, आच्छादक सिद्ध नहीं होगा तो आप कहोगे ये आच्छादक भी नहीं है, ऐसे ही तो करेंगे ना। तो हमें अपनी अप्रोच क्या रखनी है कि एकैकी और आच्छादक सिद्ध करने की कोशिश करनी है। उससे पहले आप मुझे ये बताइए, यहाँ फलन दिया क्या है और कैसे परिभाषित है। आपके पास जो फलन है वो है एफ एक्स बराबर साइन एक्स और वो वास्तविक संख्या से वास्तविक संख्या पर परिभाषित है, ठीक। अब ये बताइए कि एकैकी कैसे सिद्ध होता है। आप जानते हैं कि कोई भी फलन एकैकी कब होता है, जब आप यहाँ पे एफ एक्स वन बराबर एफ एक्स टू लेके चलते हो और इसकी मदद से आप एक्स वन बराबर एक्स टू सिद्ध कर देते हो, तब आप कहेंगे कि फलन एकैकी है, है ना। और आच्छादक कब होता है कोई फलन, जब आपके पास यहाँ पे कोई दो सेट होते हैं और फलन होता है यहाँ पे सेट ए से सेट बी पर, है ना, समुच्चय ए से समुच्चय बी पे कोई फलन एफ होता है और यहाँ पे समुच्चय बी के प्रत्येक अवयव का कोई ना कोई हमें एक प्री इमेज मिल रही हो कहीं पे भी, मतलब उसकी किसी ना किसी से मैपिंग हो रखी हो, तो वो फलन कैसा होता है, आच्छादक होता है। मतलब यहाँ पे बी के प्रत्येक अवयव के लिए आपको ए में कोई ना कोई अवयव मिलना चाहिए, वही तो होता है ना आच्छादक। तो इन दोनों चीजों को ध्यान में रखते हुए हम यहाँ पे एकैकी और आच्छादक सिद्ध करने की कोशिश करेंगे। शुरुआत करते हैं एकैकी से। तो हम कहेंगे एकैकी के लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पे ये लेके चलेंगे एफ एक्स वन बराबर एफ एक्स टू लेके चलेंगे। तो आप कहेंगे माना एफ एक्स वन बराबर क्या होगा, एफ एक्स वन बराबर एफ एक्स टू, ये हम लेके चलेंगे, है ना। और फिर क्या करना है, एफ एक्स वन का मान और एफ एक्स टू का मान रखेंगे। एफ एक्स का मान क्या है, साइन एक्स है, तो यहाँ पे आप रख देंगे साइन एक्स की जगह पर क्या रखना होगा, एक्स वन रखना होगा, और यहाँ पे भी साइन एक्स टू की जगह पर मतलब साइन x में x2 रखना होगा, है ना? अब ये बताइए, यहाँ पे साइन x1 बराबर साइन x2 है है ना? तो क्या हम ऐसा कहेंगे कि x1 बराबर x2 होगा? साइन का ग्राफ आपको कैसा मिलता है? साइन का ग्राफ कुछ इस प्रकार का होता है। यहाँ पे ये आपकी x अक्ष होती है और ये आपकी y अक्ष होती है। ऐसा ही होता है ना साइन का ग्राफ। अब यहाँ पे इसका मतलब क्या है कि साइन x के दो मान बराबर हैं, तो वो दो मान तो यहाँ भी हो सकते हैं, यहाँ भी हो सकते हैं। मतलब अगर हम कह रहे हैं साइन x का मान ज़ीरो है तो ज़ीरो यहाँ पे भी हो सकता है, यहाँ पे भी हो सकता है, यहाँ पे भी हो सकता है, बहुत सारी जगह हो सकता है ना। और यहाँ प्रत्येक ज़ीरो के लिए आपको x के मान अलग अलग मिल सकते हैं।
जैसे साइन ज़ीरो के लिए ज़ीरो, साइन पाई भी ज़ीरो, साइन टू पाई भी ज़ीरो, साइन माइनस पाई भी ज़ीरो, तो ऐसे बहुत सारे एक्स मिल रहे हैं हमें जिसमें साइन एक्स का मान बराबर मिल रहा है। मतलब x को ज़ीरो रखेंगे तब भी साइन एक्स ज़ीरो आएगा, x को पाई रखेंगे तब भी साइन एक्स ज़ीरो आएगा, टू पाई में भी माइनस पाई, मतलब हर एक साइन एन पाई के लिए साइन एक्स क्या आएगा, ज़ीरो आएगा।
तो ये कहना तो सही नहीं होगा ना कि x1 बराबर x2 है। तो आप यहाँ पे कहेंगे अतः x1 बराबर x2 हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। इसलिए ये कहना मुश्किल होगा ना कि x1 x2 के बराबर है। मतलब x1 बराबर x2 भी हो सकता है और x1 is not equals to x2 भी हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे अलग अलग मान भी हो सकते हैं। मतलब ये हम नहीं कह सकते कि x1 बराबर x2 ही होगा, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो इस वजह से ये फलन एक ही नहीं है। तो आप यहाँ पे कहेंगे अतः फलन एक नहीं है, राइट। अब हम बात करेंगे आच्छादक फलन की। आच्छादक के लिए क्या करते हैं, हम इसमें x का मान y के पदों में निकालते हैं और फिर देखते हैं कि, कि प्रत्येक y belongs to r के लिए x belongs to r होगा या नहीं होगा, हमें ये चेक करना है। Fx बराबर sin x दे रखा है, fx को हम क्या लिख सकते हैं, y लिख सकते हैं। Y बराबर क्या हो जाएगा, sin x। अब आच्छादक के लिए क्या करते थे, x का मान y के पदों में निकालते थे ना, तो यहाँ पे x क्या आ जाएगा, sin इनवर्स y, है ना। इस साइन y के साथ जब आएगा तो इनवर्स में आएगा, तो x बराबर साइन इनवर्स y हो गया। अब ये बताइए प्रत्येक y belongs to r के लिए, मतलब यहाँ पे आप कोई सा भी एक वास्तविक संख्या रखेंगे तो क्या x भी एक वास्तविक संख्या मिलेगी? उसके लिए देखो यहाँ पे हमारे पास जो साइन का ग्राफ होता है वो कैसा होता है,
इस प्रकार से होता है ना। तो यहाँ पे ये बताइए y के किसी भी मान के लिए, हम यहाँ पे y का कोई सा भी एक मान ले लेते हैं, एक वास्तविक संख्या, क्या हमारे पास x के लिए कोई ना कोई मान मिलेगा? हम यहाँ जानते हैं कि ये जो रेंज होती है ना, इसका जो परिसर होता है वो माइनस एक से प्लस एक तक होता है। उसके ऊपर के मान के लिए हमारे पास कोई वैल्यू नहीं है और उससे नीचे के मान के लिए भी नहीं है।
तो यहाँ पे प्रत्येक y belongs to R के लिए।
X does not belongs to R, मतलब x का जो मान है वास्तविक संख्या नहीं मिलेगी। आप ये देखिए माइनस वन से वन के बीच में तो y के प्रत्येक मान के लिए आपको x का कोई ना कोई मान मिल जाएगा, लेकिन इससे नीचे के मान के लिए आपको क्या यहाँ कोई मान मिल रहा है? नहीं मिल रहा है, क्योंकि ये ग्राफ ही नहीं जा रहा है उससे ऊपर या नीचे, है ना। तो प्रत्येक y belongs to R के लिए x does not belongs to R, अतः फलन आच्छादक भी नहीं है, अतः फलन आच्छादक नहीं है। हमें यही तो सिद्ध करना था कि ना तो फलन एकाकी है और ना ही फलन आच्छादक है। तो यहाँ पे आपने सिद्ध किया कि एकाकी भी नहीं है, यहाँ पे आपने सिद्ध किया कि आच्छादक भी नहीं है। तो आप कहेंगे अतः दिया गया फलन एफ एक्स ना तो एकाकी है और ना ही आच्छादक है, राइट। तो समझ गए ना आप? मुझे नहीं लगता कि ये कोई मुश्किल था। आप जानते हैं अगर आपके पास कोई भी फलन का प्रश्न आया तो आपको क्या-क्या देखना है। एक तो ये देखना है कि फलन दिया क्या है, है ना। बिना फलन के तो आप क्या ही काम करोगे। तो सबसे पहले तो आपको ये देखना है कि फलन क्या दिया है। उसके बाद आपको देखना है कि फलन कहाँ से कहाँ परिभाषित है। यहाँ पे देखिए वास्तविक संख्या से वास्तविक संख्या पर परिभाषित था, तो इसलिए ये आच्छादक नहीं हुआ। लेकिन अगर ये फलन वास्तविक संख्या से इस अंतराल में परिभाषित होता तो ये आच्छादक हो जाता, क्योंकि इस अंतराल के अंदर के सभी मान के लिए हमारे पास x का कोई ना कोई मान मिलता ही मिलता और वो मान वास्तविक संख्या ही होती है ना। तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि वो फलन कहाँ से कहाँ परिभाषित है। अक्सर बच्चे इसको इग्नोर कर देते हैं, आपको ये इग्नोर नहीं करना, ठीक है। मतलब यहाँ पे जो सेट x है वो भी वास्तविक संख्या का है और सेट y है, ऐसा होता है ना। ये वाला सेट x है और ये सेट y है, तो ये भी वास्तविक संख्या का समुच्चय है और ये भी वास्तविक संख्या का समुच्चय है, और जो फलन है वास्तविक संख्या से वास्तविक संख्या पर परिभाषित है, तो इस वजह से ये जो फलन है वो आच्छादक नहीं है, राइट। और एक है कि इसलिए नहीं है क्योंकि यहाँ पे एक मान x के बहुत सारे मान के लिए मिल सकते हैं, ठीक है।
अब आप विचार कीजिए इस प्रश्न पर। यहाँ पे क्या कहा है? धनात्मक परिमेय संख्याओं के समुच्चय Q प्लस। आप जानते हैं परिमेय संख्या को किससे निरूपित करते हैं? Q से निरूपित करते हैं। और यहाँ पे कहा है धनात्मक परिमेय संख्या, ठीक है? अगर यहाँ शब्दों में ना देकर Q प्लस भी दिया जाता तो आपने समझ जाना था कि यहाँ पे प्लस का साइन दे दिया ना, इसका मतलब सिर्फ़ धनात्मक संख्याओं के बारे में बात हो रही है, ठीक है? अगर ये प्लस का साइन नहीं होता तो बात होती कि सारी परिमेय संख्याओं के बारे में बात हो रही है। तो यहाँ पे क्या कहा है कि धनात्मक परिमेय संख्याओं के समुच्चय में ए स्टार बी बराबर ए बी अपॉन टू। देखिए अभी पूरा प्रश्न पढ़ा भी नहीं है और यहाँ पे स्टार में की फॉर्म में हमारे पास कुछ आ गया ना, इसका मतलब ये जो प्रश्न है ये द्विआधारी संक्रियाओं का है, राइट। इस द्वारा परिभाषित द्विआधारी संक्रिया के लिए तत्समक अवयव एवं a belongs to Q plus के लिए प्रतिलोम ज्ञात कीजिए। यहाँ पे आपको दो चीजें निकालनी है, एक तो तत्समक अवयव निकालना है और दूसरा प्रतिलोम निकालना है। और आपको यहाँ पे एक संक्रिया दी हुई है इस प्रकार से, राइट। अब हम यहाँ पे काम करेंगे पहले तत्समक के लिए। यहाँ पे अब जो भी बात होगी ना धनात्मक परिमेय संख्याओं के बारे में ही होगी, ठीक है। उसके लिए तो आपको कंफ्यूज नहीं होना कि कौन सी परिमेय संख्या की बात हो रही है, क्योंकि सारी जगह क्या दिया है, क्यू प्लस दिया है ना, इसका मतलब धनात्मक परिमेय संख्या की बात होगी। अब दो ऐसी धनात्मक परिमेय संख्या लेना है जिसमें कि ये वाली संक्रिया आप लगा सको और उसका तत्समक अवयव भी निकालना है और उसका प्रतिलोम निकालना है। अब पहले आप मुझे ये बताइए तत्समक अवयव के लिए आपके पास क्या कंडीशन होती थी? आपको याद होगा कि आपको बताया गया था कि किसी भी अवयव को किसी दूसरे अवयव के साथ संक्रिया करवाने के बाद हमें वापस वही अवयव मिलता है, तो ये वाला जो दूसरा अवयव था ये इसका क्या होता है, तत्समक होता है। किसका? इस वाले अवयव का जिसके साथ उसकी संक्रिया करवाई है। आपको याद होगा योगात्मक तत्समक का, हमारे पास यदि कोई नंबर दो है, इसके साथ हम योग की संक्रिया करवा रहे हैं जीरो की, तो दो के साथ जीरो का योग करवाने पर हमें वापस क्या मिल रहा था, दो मिल रहा था ना। तो ये जो जीरो है ये किसका तत्समक है, ये धनात्मक तत्समक है दो के लिए, है ना। तो इसी प्रकार आपको इसका तत्समक, इस संक्रिया का तत्समक निकालना है ए के लिए। तो यहाँ पे आपको ए की बी के साथ संक्रिया करवाकर वापस ए ही चाहिए, कुछ इस तरीके का आपको तत्समक निकालना है। ये बताइए अगर हम कहते हैं कि माना आई द्विआधारी संक्रिया, ये जो स्टार होता है ना, जिसको हम स्टार बोल रहे हैं, ये द्विआधारी संक्रिया है। इस द्विआधारी संक्रिया के लिए तत्समक है, तत्समक अवयव है, ठीक है। तो अगर ये इसके लिए तत्समक अवयव है और कोई एक अवयव ए ये Q पॉजिटिव से आ रहा है, मतलब कि ये धनात्मक परिमेय संख्या का कोई एक अवयव है ए, तो जब आप इन दोनों की संक्रिया करवाओगे, मतलब ए की संक्रिया हम अगर आई के साथ करवाते हैं तो हमें वापस क्या मिलना चाहिए? ए मिलना चाहिए, क्योंकि आई को हम क्या कह रहे हैं? तत्समक अवयव कह रहे हैं, है ना। अब ये बताइए, यहाँ पे जो हमें द्विआधारी संक्रिया दी है, इसके हिसाब से जब दो अवयव ये संक्रिया करते हैं तो हमें परिणाम मिलता है उन दोनों का गुणनफल बटा दो। तो इसी प्रकार ये दो अवयव संक्रिया कर रहे हैं, मतलब ए की संक्रिया आई के साथ हो रही है, तो इसका जो हमें परिणाम मिलेगा वो ए आई, मतलब इन दोनों का गुणनफल बटा दो ये मिलेगा। और बराबर में क्या है हमारे पास? ए है। क्या आप इसकी मदद से इस तत्समक अवयव का मान निकाल सकते हैं? इस आई का मान निकाल सकते हैं? मुझे लगता है निकाल लेंगे। ये ए कैंसिल हो जाएगा, दो को आप गुणा करोगे दोनों तो यहाँ पे आई का मान क्या मिल जाएगा? दो मिल जाएगा, है ना। तो सबसे पहला काम हमारा यही था कि हमें तत्समक अवयव चाहिए। तो तत्समक अवयव तो तत्समक अवयव तो आया दो, क्योंकि दो एक ऐसी संख्या होगी जिसको किसी भी धनात्मक परिमेय संख्या के साथ ये वाली संक्रिया करवाने पर हमें वापस वही संख्या मिलेगी। हम कैसे कह सकते हैं ऐसा? आप जानते हैं ना हमने शुरुआत कहाँ से करी थी? हमने शुरुआत यहीं से करी थी। हम ये मान के चले थे कि आई कोई एक तत्समक अवयव होगा, और तत्समक अवयव किस लिए होता है? वो किसी के साथ संक्रिया करके वही देता है। तो हमने इसी हिसाब से ए के साथ आई की संक्रिया करवा के ए लिया, और जो संक्रिया हमें परिभाषित थी उसके हिसाब से यहाँ पे कैलकुलेशन करके आई का मान मिल गया। ठीक है, तो ये तो तत्समक अवयव हो गया। अब हमारा दूसरा काम है प्रतिलोम ज्ञात करना। किसी भी अवयव का प्रतिलोम कैसे निकाला जाता है? आप जानते हैं कि हमारे पास कोई एक अवयव ए है तो इसका प्रतिलोम हम ए इनवर्स से निरूपित करते हैं, और इन दोनों की संक्रिया करवाने पर क्या मिलता है हमें? उसका तत्समक अवयव मिलता है। यही तो यही तो प्रॉपर्टी पढ़ रखी है हमने, पढ़ रखी है ना, तो वही हमें यहाँ करना है। A belongs to Q plus का आपको प्रतिलोम निकालना है। तो मतलब आप ये लेंगे कि कोई एक अवयव ए है आपके पास जो कि धनात्मक परिमेय संख्याओं के समुच्चय से है, और आप यहाँ पे ये कहोगे माना ए का प्रतिलोम क्या होगा? हम प्रतिलोम को किससे दिखाते हैं? अभी बताया था, ए इनवर्स से दिखाते हैं। तो माना ए का प्रतिलोम ए इनवर्स है, तब इस वाली प्रॉपर्टी से आप क्या कहेंगे कि इस ए की संक्रिया अगर हम ए इनवर्स से करवाते हैं तो हमें क्या मिलेगा? यहाँ पे हमने इसके तत्समक अवयव का मान निकाल दिया था, तो इसका तत्समक अवयव मिलेगा ना, मतलब कि क्या मिलेगा? दो मिलेगा। अब ये बताइए, दो अवयवों की संक्रिया करवाने पर हमें परिणाम किस हिसाब से मिलेगा? हमें इस हिसाब से मिलेगा जहां पे ये संक्रिया परिभाषित है। हमें दोनों अवयव का गुणनफल बटा दो मिलेगा और दो अवयव है हमारे पास ए और ए इनवर्स। तो जब आप इनकी संक्रिया करवाएंगे तो हमें ए और ए इनवर्स का गुणनफल मिलेगा और बटा दो मिलेगा और बराबर में दो है। अब इसको हल करने के बाद क्या आप ए इनवर्स का मान निकाल सकते हैं? कोई मुश्किल चीज नहीं है। इसको हल करके ये हो जाएगा ए इनवर्स बराबर चार बटा ए। तो ये जो आया ना ए इनवर्स चार बराबर चार बटा ए, यही क्या है? इस ए का प्रतिलोम है, क्योंकि ए तो कोई भी धनात्मक परिमेय संख्या हो सकती है ना, तो प्रत्येक धनात्मक परिमेय संख्या के लिए जो उसका प्रतिलोम आएगा वो चार बटा वो संख्या आएगी। ठीक है, तो हमें क्या क्या मिला? हमें यहाँ पे इसका तत्समक भी मिल गया और इसका प्रतिलोम भी मिल गया, और हमें बस इतना ही निकालना था।
तो इस प्रकार के प्रश्न भी काफी देखने को मिल जाएंगे आपको। यहाँ पे कोई भी एक द्विआधारी संक्रिया दे दी जाएगी और तत्समक अवयव या प्रतिलोम या साहचर्य कुछ भी आपको सिद्ध करने के लिए या ज्ञात करने के लिए दिया जा सकता है। जैसे यहाँ पे इस प्रकार की संक्रिया थी और कहा था कि तत्समक अवयव निकालो और प्रतिलोम निकालो। हो सकता है कोई और संक्रिया दे दी जाए, जैसे कि इसमें देखिए यहाँ पे आपको एक द्विआधारी संक्रिया इस प्रकार से दी है और कहा है कि सिद्ध कीजिए कि संक्रिया कैसी है, साहचर्य है। तो जब आपको ये सब दिए जाएंगे तो सबसे पहला काम तो यही है कि आपको पता होना चाहिए कि साहचर्य है क्या। तो जल्दी से आप मुझे बताइए साहचर्य क्या होता है। आपने अभी तक जो भी कंटेंट वीडियोस देखी है उसमें आपने अच्छे से समझ लिया होगा, साहचर्य का जिक्र बहुत बार हो चुका है कि यहाँ पे हम कोई भी तीन अवयव लेके चलते हैं जो किसी समुच्चय को बिलोंग करते हैं। जैसे कि यहाँ पे समुच्चय एन की बात हो रही थी, एन किसका समुच्चय होता है? प्राकृत संख्याओं का ना। तो हमने यहाँ पे कोई तीन अवयव लिए हैं प्राकृत संख्याओं से, और अगर आप ये सिद्ध कर दो कि A star B star C बराबर होगा A star B star C के, तो ये क्या होगा? साहचर्य को संतुष्ट करेगा। हमें यहाँ यही करना है कि कोई तीन अवयव लेने हैं और ये सिद्ध करना है। ठीक है, अगर हम ये सिद्ध कर देते हैं तो हम कहेंगे कि ये जो संक्रिया है वो साहचर्य है। ठीक है, तो यहाँ हम कहते हैं माना
कोई तीन अवयव ए बी सी ये एन को बिलोंग कर रहे हैं तो आपको सिद्ध करना है A star B star C. पहले हम इसका मान निकालते हैं तो इसका मान क्या आएगा? देखिए, अगर आप इन दो अवयवों में ये संक्रिया लगा रहे हैं तो इसका जो आपको परिणाम मिलेगा वो a plus B plus A B मिलेगा। और इसकी पूरी संक्रिया आप करवाएँगे सी के साथ। अब ये पूरा एक अवयव होगा इसके लिए और ये दूसरा अवयव मतलब ये पूरा ए का काम करेगा और ये बी का काम करेगा इस संक्रिया के लिए। तो यहाँ पे जब आप इसको हल करेंगे तो ये a plus B मतलब ये पूरा a, जिसमें कि a plus B plus A B आ रहा है, प्लस ये दूसरा अवयव दूसरा अवयव है हमारे पास c प्लस ए बी मतलब दोनों अवयवों का गुणनफल। पहला अवयव है ये और दूसरा अवयव है ये तो इन दोनों का जो गुणनफल आएगा वो a plus B plus A B आएगा मतलब c गुणा a plus B plus A B आएगा। अब जब आप इसको हल करेंगे तो देखिए क्या आता है, ये हो जाएगा a plus B plus A B plus C plus A C जब सी के अंदर गुणा करवाएँगे तो ये ए सी हो जाएगा, plus B C plus A B C, है ना। तो यहाँ पे आप इनको थोड़ा सा और हल करके लिख सकते हैं, a plus B plus C plus A B plus B C plus C A plus A B C. तो ये जो रिजल्ट आया हमारे पास, ये A star B star C के लिए आया, मतलब आपने पहले संक्रिया लगाई ए, ए और बी में और फिर जो उसका परिणाम था उसकी संक्रिया सी के साथ करवाई। अब हम करेंगे A star B star C को हल, मतलब पहले बी और सी में संक्रिया लगाएँगे और फिर उसके परिणाम की संक्रिया ए के साथ करवाएँगे, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा, ए स्टार, ये बताइए इन दोनों में जब आप संक्रिया करवा रहे हो तो इसका परिणाम मिलेगा आपको B plus C plus B C, और फिर इस परिणाम की संक्रिया आप ए के साथ करवाएँगे तो ये पहला अवयव होगा और ये दूसरा अवयव, पहले इन दोनों का योग होगा तो मतलब A plus B plus C plus B C plus A B, मतलब इन दोनों का गुणनफल। जब इन दोनों का गुणनफल करवाएँगे तो ये ए गुणा B plus C plus B C होगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा A plus B plus C plus B C plus A B plus A C plus A B C, है ना। ए के अंदर गुणा करवा देंगे सबके साथ और इसको हल करके क्या मिलेगा, आप देखिए ये होगा A plus B plus C plus A B plus B C plus C A plus A B C. तो क्या ये दोनों बराबर नहीं है? बराबर है ना। तो आप कहेंगे चूंकि A star B star C बराबर है A star B star C के, अतः जो संक्रिया है ये कैसी है? साहचर्य है। अतः दी गई संक्रिया साहचर्य है, क्योंकि दोनों बराबर आ गए, है ना। तो आपको जब तक यही नहीं पता होगा कि ये साहचर्य, तत्समक, प्रतिलोम ये सब होते क्या है, तो ये प्रश्न हल करने थोड़े मुश्किल लग सकते हैं, वरना तो आपके पास संक्रिया है, आपको पता है कि क्या सिद्ध करना है या क्या ज्ञात करना है, और आप उसी कैलकुलेशन करके कर सकते हैं। इजी है ये वाले क्वेश्चंस, है ना।